अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to I M chemist, this is Imran. और आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे documents required for MDCAT 2023। जैसे कि आप सबको मालूम है कि आपके साथ मैंने लास्ट जो वीडियो शेयर की थी उसमें मैंने आपके साथ pmdc की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन थी वो शेयर की थी, जिसमें 27 अगस्त 2023 जो है that is the propose date for mdcat। और सिलेबस के हवाले से ये नोटिफाई किया गया हुआ है कि जो mdcat 2022 में जो सिलेबस फॉलो किया गया था उसी को दोबारा से फॉलो किया जाएगा। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि वो डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको mdcat 2023 के लिए अपने साथ घर में प्रिपेयर करके रखने हैं, क्योंकि जैसे ही ऑनलाइन अप्लाई का पोर्टल ओपन होता है तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। चैनल के साथ कनेक्टेड रहें, वहाँ पे आपको फिर डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होती हैं। खुदा ना ख्वास्ता आपके पास अगर ऐसे कोई डॉक्यूमेंट है जो कि मिसिंग है तो उसका भी से आप लोग बंदोबस्त कर लें, ठीक है। ऐसे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनके पास बे फॉर्म नहीं होता, या उनके पेरेंट्स का सी एन ई सी कहीं गायब होता है, या पिक्चर्स का इशू होता है। तो आप लोगों ने करना क्या है कि जो डॉक्यूमेंट्स आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ ये आपने अपने अपने साथ तैयार करके रखना है ताकि आपको ऑनलाइन अप्लाई करते हुए कोई प्रॉब्लम जो है वो ना हो। तो अब जब डॉक्यूमेंट्स की बात होती है तो डॉक्यूमेंट्स में हमारे पास जो सबसे पहले आता है that is the domicile certificate, ठीक है। आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो आपने अपने पास बना के रखना है। आपका सिर्फ डोमिसाइल सर्टिफिकेट ही रिक्वायर्ड होता है, आपका बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह आपके काम नहीं आएगा। सो आप अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट जल्द से जल्द बनवा लें अगर जिसका डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ। उसके बाद सेकंड पे हमारे पास आता है मैट्रिक डीएमसी प्लस मैट्रिक की जो सर्टिफिकेट होती है। तो आप लोगों ने करना क्या है कि जो आपकी मैट्रिक की डीएमसी है उसको अपने पास स्कैन करके रखें। इसी तरह मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट है अगर किसी का गुम गया हुआ है या बोर्ड से कोई इशू चल रहा है तो आप जल्द से जल्द उसको जो है तो ठीक करवा लें और अपने पास उसको स्कैन कॉपी जो उसकी पीडीएफ फाइल फॉर्मेट में अपने पास रख लें। Then we have FSc DMC और उसके उसी का सर्टिफिकेट। तो वो स्टूडेंट जिनका एफएससी ऑलरेडी हो चुका हुआ है, मतलब उन्होंने फर्स्ट और सेकंड ईयर दिया हुआ है, तो obviously they have their own DMC, they have their own certificate. लेकिन ऐसे स्टूडेंट जिनका फर्स्ट ईयर अभी हुआ है तो आपके पास जो फर्स्ट ईयर की डीएमसी है वो उसकी स्कैन कॉपी जो है आपके पास होनी चाहिए। सो कोशिश करें कि आप लोग कैम स्कैनर को यूज़ करें, अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके पीडीएफ फॉर्मेट में अपने पास रख लें। अगर आपको ये नहीं पता कि आप कैम स्कैनर कैसे यूज़ कर सकते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, आपको वहाँ से वीडियो मिल जाएगी। उस तरह आप अपने डॉक्यूमेंट स्कैन करें और उसको अपने पास पीडीएफ की फॉर्मेट में सेव कर लें। उसके बाद एफएससी के बाद आपके पास बात आती है फोटोग्राफ्स की। तो फोटोग्राफ्स जो है that should be in the white for background. अभी तक जो 2020 22 था उसके हिसाब से आपके पास जो फ़ोटोग्राफ्स हैं उसका वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो आप कोशिश करें कि आप अपने पास जो फ़ोटोग्राफ्स रखें वो वाइट बैकग्राउंड में रहें, और अगर किसी के पास ब्लू है तो ब्लू भी चल सकते हैं, लेकिन हमें वेट करना पड़ेगा कि न्यू नोटिफिकेशन के मुताबिक क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो मैं आपके साथ लाजमी शेयर करूंगा। लेकिन अभी तक आप ऐसे करें कि आपके पास जो फ़ोटोग्राफ्स हैं वो आपके पास लाजमी होने चाहिए। देन आपके पास आपके फादर की सी एन आई सी होनी चाहिए, उसकी फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए, ठीक है, स्कैन फॉर्म में वो आपके पास पड़ा होना चाहिए, क्योंकि रिक्वायर्ड जो फील्ड्स होती है उसके अंदर आपके फादर का नेम और उनकी जो सी एन आई सी नंबर होता है उन उसकी रिक्वायरमेंट लाजमी होती है। और उसके साथ साथ आपके डॉक्यूमेंट्स के का जो अ, मतलब इम्पोर्टेंट पार्ट है फादर के सी एन आई सी, तो भी आपके पास लाजमी होना चाहिए। देन सेल्फ सी एन आई सी, अगर आप अबव 18 हैं so you must be having your own C C N I C, लेकिन अगर आप बिलो 18 हैं तो आपके पास आपका बे फॉर्म जो है वो होना चाहिए। आप लोगों ने जब भी ऑनलाइन अप्लाई करना है तो वो ब-, बहुत ही आपको सोच समझ के करना पड़ता है, क्योंकि आपका जो बे फॉर्म नंबर है वो आपने गलत नहीं करना होता। तो बे फॉर्म अगर आपके पास पड़ा रहेगा तो आप ऑनलाइन अप्लाई जो है वो ईजिली कर सकेंगे। So student, these were the required documents जो कि आपको चाहिए होंगे, अ, जब आप mdcat की ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई सवाल बनता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। Thanks for watching and stay connected with I am chemist.